आगामी महानगर पालिका चुनाव के लिए सभी मुख्य पार्टियों ने वोटों के जोड़ तोड़ का गणित शुरू कर दिया गया है। मुख्य पार्टियां अपने समविचारी छोटी पार्टियों और सक्रिय संगठनों को साथ में लेने के लिए गणित बिठाने में व्यस्त हो गई है। ऑफरों से लुभाया जा रहा है। वैसे सभी पार्टियां अपने वोट बैंक को एकजुट करने के लिए बूथ स्तर पर सक्रिय भी हो चुकी है। बैठकों, प्रशिक्षण कार्यशालाओं का सिलसिला चल रहा है।
वैसे सत्तासीन भाजपा के साथ रिपाई आठवले है तो कांग्रेस को पीरिपा रिपाई गवई का साथ है। शिवसेना फिलहाल किसी रिपाई गुट के साथ नहीं है तो राष्ट्रवादी कांग्रेस भी नया गुट खोज रही है। दलित और मुस्लिम वोटों का विभाजन न हो और ओबीसी फैक्टर को भी अपने पक्ष में करने के लिए पार्टी नेता प्रयास कर रहे हैं। बीते दिनों तो ओबीसी आरक्षण के पक्ष में सभी मुख्य पार्टियों ने आंदोलन कर यह जताने का प्रयास किया था कि वे ओबीसी के साथ हैं। मनपा में बसपा की 10 सीटें हैं और इस बार के चुनाव में वह फिर एकला चलो की राह पर ही है। सिटी में बीएसपी का कैडर वोट है जो दूसरी पार्टियों की ओर नहीं जाता है। कयास लग रहे हैं कि बीते पंद्रह वर्षों से मनपा में सत्तासीन भाजपा के खिलाफ इस वर्ष कुछ विपरीत हालत हो सकते हैं, जिसका लाभ कांग्रेस और राष्ट्रवादी कांग्रेस को मिल सकता है। सत्ता के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी की चर्चा भी चल रही है। कुछ का आकलन यह भी है कि भले ही भाजपा की सीटें कुछ कम हो सकती है, लेकिन सत्ता उसे हासिल होगी। इसके पीछे केंद्रीय मंत्री गडकरी द्वारा सिटी में किए गए विकास कार्य है। बावजूद इसके भाजपा भी चुनाव को हल्के में नहीं ले रही है। उसके नेता छोटी पार्टियों और सक्रिय सामाजिक संगठनों के पदाधिकारियों को अपने पक्ष में करने की जुगत में जुट गए हैं। चर्चा यह भी है कि वंचित बहुजन आघाड़ी को कांग्रेस अपने साथ लाने का प्रयास कर रही है। चूंकि बीते दिनों हुए स्थानीय स्वराज संस्थाओं के चुनाव में वंचित बहुजन के वोटिंग परसेंटेज में कुछ इजाफा दिख रहा है, इसीलिए सभी पार्टियां उसे अपने खेमे में लाने का प्रयास कर रही है।